उमर्गाम दालुकानी सरीगाम पंचानी चुरुणी माँ परिवर्थन पैनल ने मद्दारों नू अभूत पूर्व प्रतिसाद मडी रहोशे। अवे जे स्थानिक उमेद्वार मुकवा नू कारण तो प्रणाली भार्तिय जनता पाटी नी सर्वाथ्थिच चालती आवेली छे। सब्सक्राइब नमस्कार मैं सरीकाम के सभी ग्रामस्तों को निवेदन करती हूं उनिस थारिक को जो इलेक्षन है ग्राम पंचायत का तभी ग्लास के निशान पे आप वोट देके सरीकाम परिवर्तन मंच के इस पैनल को विजई करें हमारे जो उढ़ारी है उनका नाम है रमेश जी धुमाडा वो बहुत अनुभवी माजी सर्पंच है उनके साथ हमारी पूरी टीम सरीकाम का परिवर्तन करने के लिए रेडी है तो आप बहुमत से हमें विजई करें और हमें बहुमत से विजई बनाएं यही निवेदन है धन् अने जे आपड़ू विक्यास एकदम विखेडाई गेलू छे तेना पक्समा थाई ने अने बद्दा जागरित नागरीकों ने एककज अपील छे के हिंदू, मुस्लीम, उत्तरबार्तिय परप्रांतिय अने अहीना स्थानिक लोकों बद्दा मडी ने बद्दा एकज पक्स आवीने अने गलासना निसान उपर ब्रष्टाचारना सामें, ब्रष्टाचारना विरोध मां आने खाली फक्त नूरा कुष्ती करे रेला एवा बेभायों जे सरीगयं मां छेला पंदर वरस्ती ब्रष्टाचार आचरी एला चे औने एलोकों नी मनमानी करेले ने जे डर न निसान ने विजाई बनावों कई भी असे सरीगाम परिवर्तन मंच नी अमर बद्धा लुकों नहीं तिक जिम्मेदारी छे कोई ने गामना अंदर विकास ती विखो जे रही गेला चे चे वाड़ाना गामों ए बद्धा गामों नो विकास थसे और ब्रश्टाचे अर मुकत अपड़े सरीगाम बनावी सुँँ फक्ता आटलूज बोलो ने नम्र निवेदन करूँचू कि बद्धा ग्लास ना निसान ने मत आपी अने विजाई बनावों नमस्ते सरीगाम ग्राम बन्जान दे चोट्नी मा परिवादन एटला माड़े जरूर छे के छिला पंदर वरस्ती अलब को जे सरकार चलाई विरेला चे सरकार तरफ ती मलती ग्रांटो अने आपना सरीगाम ना अबक्वेराने आटली मूटी इंकम चार करोड ती मातब बर रक्कम ज दूरबाग ग्या चे तो एवास सरपंच पोता ना स्वार्त माटे पोता ना विकास करे रहा होए ने सरीगाम ने विकास सी वंचित करता होए तो खरेकर आपने परिवर्तन जरूर चे अटले हमें हमारा अप्त्तर परिवर्तन मजना जे भी शिक्षित ग्राजुट बुद अमें बलसाट जिल्ला पाइच अदिक सीट अनि तालूका पाइच अदिक तंटन सीट हो अमें अमार जिल्ला माध्य तुटिने मोकाईला चे तो आवकते ग्राम बंचानमा सरीगाम ने परिवर्तन करी ने रेसु और अमें साथ मिडवी रेसु आपने आशा रागो चुँ झाल देओाज जो आवकते ने परिवर्तन करी विर्तन करी तो, यह झालका पाइच ग्राम जो आवकते तुटिने मोका बंचानमा।